हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो वीडियो है हमारा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज का जो वीडियो है वो हम Class 10th, 11th और 12th के बारे में बात करने वाले हैं कि उनका जो रिज़ल्ट है वो कब तक आने के चांसेस है। इस वीडियो में हम ये आपको बताने वाले हैं कि उनका जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो क्या है क्या नहीं, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। फिलहाल के लिए आपको करना क्या है, अगर आप नए हो तो हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करना और हमसे जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में WhatsApp की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप ज्वाइन हो सकते हो। ठीक, चलो इंपॉर्टेंट वीडियो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम देखेंगे यहाँ पर जो कि वीडियो है हमारा आज का जो है वो है रिज़ल्ट के बारे में। ठीक है, सबसे पहले अगर हम टेंथ की बात करेंगे, मैंने आपको बता दिया था कि जो पिछला रिज़ल्ट था Class 10th का, वो उसमें से जो परसेंटेज थी वो क्या थी, वो थी एट्टी परसेंटेज, यानी कि अगर सौ में से स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया तो सौ में से एट्टी स्टूडेंट जो है वो पास हो गए, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी स्टूडेंट्स फेल हो गए। ठीक, तो आज की जो इन्फॉर्मेशन वीडियो हमें ये मिली है कि आज भी कम से कम seventy five to eighty percent result जो है वो आ गया है Class 10th का। और ये आपको मैं बता दूंगा कि टेंथ का पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं आ गया था और टेंथ का जो टेंथ की जो मार्किंग होती है उसमें ज़्यादा कुछ जो है वो ज़्यादा उसमें स्ट्रेस नहीं लिया जाता, वो आपको हार्ड नहीं होती बल्कि आराम से वो मार्किंग जो है वो होती है। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम ट्वेल्थ बात करेंगे, ट्वेल्थ वालों के लिए ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट है उनका भी पिछले साल जो है सिक्सटी आ गया था या सेवेंटी फाइव आ गया था, तो इस साल भी मुमकिन है कि इससे भी ज़्यादा आ जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन ने बता दिया है कि हम जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको हम फेल नहीं करेंगे। इतना तो हमने जो है वो इनिशिएटिव उठाया, क्योंकि वो आपने देखा होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो सुसाइड करते हैं और फिर प्रॉब्लम होती है। उन्होंने सोचा कि हम सबको पास करेंगे, लेकिन जब वो अच्छे से लिखेंगे पेपर तब उनको हम पास करेंगे। ठीक, और इलेवेंथ का जो है हाल ही में उनका एग्ज़ाम कंप्लीट हो गया है, उसके लिए जो है लास्ट में इलेवेंथ क्लास का रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं आपको बता दूंगा यूएफएम की नोटिफिकेशन जब आ जाएगी, यूएफएम यानी कि अनफेयर मीन्स जो नोटिफिकेशन आती है उसमें लिखा होता है कि आपका जो रोल नंबर है केस हो गया है, वो नोटिफिकेशन आती है। उसके बाद जो है वो फिफ्टीन डेज़ लगते हैं रिजल्ट में और उसके बाद आपका रिजल्ट आता है। अगर मैं आपको डेट बता दूँ रिजल्ट का, रिजल्ट का जो डेट है मैं आपको अप्रॉक्सीमेटली बता सकता हूँ कि रिजल्ट का जो आने वाला डेट है वो है, हो सकता है कि वो जून के पहले वीक में आ जाएगा या सेकंड वीक में आ जाएगा। ठीक, क्योंकि अभी मई में कोई चांस नहीं है आने का, क्योंकि हार्ड जोन और सॉफ्ट जोन का एग्ज़ाम जो है वो डिफरेंट टाइम पर होता है, लेकिन रिज़ल्ट ऑन टाइम होता है, रिज़ल्ट सेम टाइम पर होता है, इसमें कोई गैप नहीं होती। जब रिज़ल्ट आ जाएगा इंशाल्लाह मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा अपनी इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए और अपनी इस WhatsApp ग्रुप के ज़रिए जो आपने ज्वाइन किया होगा। ठीक, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम की लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाके आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पर भी जवाब दे सकता हूँ। और उनको उनको मैं माफ़ी देना चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट जो है जो मुझे मैसेज कर रहे हैं तो उनको मैं जो है माफ़ी मांगना चाहता हूँ कि मुझे टाइम नहीं मिलता उनको रिप्लाई करने में। अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे क्या कर सकते हो, आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके मैसेज करो, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दे सकता हूँ, ठीक। तो फिलहाल के लिए छोटा सा वीडियो था, इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। अगर पसंद आए लाइक शेयर ज़रूर करना, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।